Oracle database सीखने के लिए हमारे चैनल learn coding को सब्सक्राइब करें। आज का हमारा टॉपिक है sql सब लैंग्वेज का सेकेंड टाइप dml command. इससे पहले वाले वीडियो में मैंने डीडीएल कमांड क्या होते हैं, उसमें कितने क्वेरी होता है, सभी चीज़ों को बताया है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो चैनल के ऊपर जाके देख लीजिए। आज का हमारा टॉपिक है डीएमएल, ठीक है। डीएमएल का पूरा नाम होता है डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज। इसका यूज़ क्या है? It deals with data of objects. ये क्या करता है? Oracle database में जो भी ऑब्जेक्ट होता है, जैसे टेबल, व्यू, सिनोनिम या फिर सीक्वेंस, उस ऑब्जेक्ट के डेटा से डील करता है। मान लो हमारा एक ऑब्जेक्ट है टेबल, हमने टेबल क्रिएट करा है, तो टेबल में जो भी डेटा होगा उस डेटा से कौन डील करता है? डीएमएल डील करता है। इट प्रोवाइड्स थ्री कमांड्स, जैसे इंसर्ट, अपडेट, डिलीट। ये जो तीनों कमांड है ना, ये ऑब्जेक्ट का डेटा से डील करता है। जैसे मान लो यहाँ पे हम एक टेबल बना रहे हैं स्टू नाम का, ठीक है, ये हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। इस टेबल में हम क्या करते हैं, रिकॉर्ड इंसर्ट करते हैं स्टूडेंट का रोल और स्टूडेंट का नेम। एक और रिकॉर्ड यहाँ पे दे देते हैं, ठीक है। टेन ट्वेंटी हो गया रोल नंबर दो स्टूडेंट का, और उनका नेम यहाँ पे हमने लिखा अंकित, ankush. तो अभी ये जो तीन कमांड है ना, इंसर्ट, अपडेट, डिलीट, वो तीनों कमांड इस ऑब्जेक्ट स्टू टेबल के डेटा से डील करेगा, यानी टेन ट्वेंटी से ये डील करेंगे ये तीनों कमांड। तो चलिए सबसे पहले इंसर्ट कमांड क्या होता है, इसे लिखने का तरीका क्या है, कैसे हम oracle database में टेबल में डेटा इंसर्ट करेंगे वो देखते हैं। आपको क्या लिखना होगा सिंटैक्स में, इंसर्ट इनटू टेबल नेम। यहाँ पे आप जो भी टेबल का नेम देंगे उसी टेबल में जाके आपका डेटा इंसर्ट होगा। फिर आपको वैल्यूज़ लिखना है, क्योंकि अभी हम वैल्यू इनपुट कर रहे हैं टेबल में। डेटा वन यानी पहला वैल्यू, दूसरा वैल्यू, इसी तरह से आप जितनी वैल्यू इनपुट करना चाहें कर सकते हैं, ठीक है। जितने कॉलम होंगे आपके टेबल में आप उतनी ही वैल्यू यहाँ से इनपुट कर पाएंगे। तो ये होता है सिंपल सा सिंटैक्स डेटा इनपुट करने का। तो चलिए प्रैक्टिकल करके हम आपको दिखाते हैं कि ये कैसे होगा। सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक सिंगर नाम का टेबल क्रिएट कर लेते हैं। तो हमने देखो यहाँ पे टेबल क्रिएट कर लिया। अब हम क्या करेंगे, इंसर्ट कमांड की मदद से इस टेबल के अंदर रिकॉर्ड इंसर्ट करेंगे। तो जो सिंटैक्स मैंने आपको लिखा है सेम वही सिंटैक्स यहाँ पे हम यूज़ करेंगे। सिंटैक्स क्या था, सिंटैक्स था इंसर्ट इनटू, उसके बाद टेबल का नेम। तो यहाँ पे टेबल का नेम सिंगर। अभी हमें वैल्यू इनपुट करना है, तो वैल्यूज़ हमारे पास कितना कॉलम है, दो कॉलम है। एक में हमें नेम इनपुट करना है यहाँ पे देखो, और एक में हमें उसका एड्रेस इनपुट करना है। तो सबसे पहले हम नेम इनपुट कर देते हैं, सिंगल कोट्स में वैल्यू इनपुट करेंगे, ठीक है। उसके बाद कॉमा देंगे, फिर हम क्या करेंगे, एड्रेस इनपुट करेंगे।
तो ये हमने फर्स्ट रिकॉर्ड इनपुट कर दिया, एंटर मारे तो वन रो क्रिएटेड, इसका मतलब हमारे टेबल में एक रिकॉर्ड जा चुका है। अगर हमें और भी रिकॉर्ड इंसर्ट करना हुआ तो हमें क्या करना होगा, इस तरह से और भी रिकॉर्ड हम इंसर्ट कर सकते हैं। आप जितना चाहें रिकॉर्ड इनपुट कर सकते हैं अपने टेबल में, ठीक है। एंटर, वन रो क्रिएटेड, इसका मतलब हमारे टेबल में टोटल दो रिकॉर्ड जा चुके हैं। अगर आपको चेक करना है तो आप चेक कर सकते हैं। आपको लिखना होगा सेलेक्ट स्टार फ्रॉम टेबल का नेम सिंगर। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट रिकॉर्ड, उसका एड्रेस, सेकंड नेम और उसका भी एड्रेस यहाँ पे देखिए। अपडेट कमांड क्या होता है डीएमएल में, किसी भी डेटा को अपडेट करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। अगर मान लो हमने गलती से टेबल में कुछ गलत डेटा इनपुट कर दिया, तब हम अपडेट कमांड की मदद से अपने डेटा को अपडेट कर सकते हैं। तो इसका लिखने का सिंटैक्स क्या है, सिंपल सिंटैक्स है, अपडेट टेबल मतलब यहाँ पे टेबल का नेम होगा, ठीक है। फिर आपको सेट लिखना है, फील्ड मतलब कॉलम का नेम लिखिए, इक्वल टू जो भी अपडेटेड डेटा आप यहाँ पे देना चाहते हैं लिख दो। उसके बाद आपको क्या करना है, वेयर, फिर यहाँ पे आप कॉलम का नेम लिखो, इक्वल टू रेफरेंस डेटा। यहाँ पे आपको रेफरेंस डेटा में वही डेटा प्रोवाइड करना है जिससे कि क्या हो कि आपने जो डेटा यहाँ पे नया अपडेट वाला लिखा है वो वहीं पे जाके अपडेट हो, यानी उसी रो का रेफरेंस यहाँ पे आपको देना पड़ेगा ताकि आप जिस रो में अपडेट करना चाहते हो वहाँ पे जाके ये डेटा अपडेट हो जाए। तो चलिए प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं, तब आपको ज़्यादा समझ में आएगा कि इस काम को करेंगे कैसे। आप हमारे टेबल में देखिए, ये सेकंड वाला रिकॉर्ड में जो नेम हमने लिया है अरिजीत, इस नेम का स्पेलिंग देखो थोड़ा सा मिस्टेक है, ठीक है। तो अभी मुझे क्या करना है, इसे अपडेट करना है। तो हम कैसे करेंगे, जो सिंटैक्स मैंने आपको लिखाया उसी सिंटैक्स से ये काम हो जाएगा। हमें लिखना होगा अपडेट टेबल का नेम, उसके बाद सेट, फिर हमें क्या करना है, नेम अपडेट करना है। तो हम लिखेंगे नेम इक्वल ओरिजिनल नेम हम क्या देते हैं, ये होता है करेक्ट स्पेलिंग, ठीक है, अरिजीत। उसके बाद यहाँ पे आपको कंडीशन देना होगा जिससे ये पता चले कि हम सेकंड वाले रो के रिकॉर्ड को अपडेट कर रहे हैं, ना कि फर्स्ट वाले को, ठीक है। तो यहाँ पे where address equal single quotes में उसका एड्रेस क्या है, इस एड्रेस यानी रेफरेंस वैल्यू की मदद से हम क्या कर सकते हैं, ये पता कर सकते हैं कि हाँ हम सेकंड वाले रो के नेम को ही अपडेट करना चाहते हैं। तो यहाँ पे देखो वन रो अपडेटेड, अगर हमें चेक करना हुआ तो हम कैसे चेक करेंगे, ऐसे। तो यहाँ पे देखिए अपडेट हो चुका है। पहले स्पेलिंग ये था तो ये मिस्टेक स्पेलिंग था, लेकिन हमने देखो इसे यहाँ पे करेक्ट कर दिया। डीएमएल का थर्ड कमांड है डिलीट। डिलीट कमांड की मदद से हम क्या कर सकते हैं, किसी भी रिकॉर्ड को डिलीट कर सकते हैं टेबल के अंदर। लिखने का सिंटैक्स क्या है, पहला सिंटैक्स है डिलीट फ्रॉम टेबल नेम। अगर हम ये सिंटैक्स लिख के एंटर प्रेस करेंगे तो हमारे टेबल में जितना भी रिकॉर्ड है वो सब डिलीट हो जाएगा।
लेकिन अगर मान लो हमें सभी रिकॉर्ड को डिलीट नहीं करना है, हमें किसी एक रिकॉर्ड को डिलीट करना है जिसको हम चाहते हैं, तो फिर हमें क्या लिखना पड़ेगा, delete from table name where, यहाँ पे कंडीशनल स्टेटमेंट आपको देना पड़ेगा, मतलब आप किस रो के रिकॉर्ड को डिलीट करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम आपको ये वाला क्वेरी प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं, उसके बाद हम इसको भी करेंगे। अगर हम चाहें तो डिलीट कमांड की मदद से इस टेबल में जितने भी रिकॉर्ड है एक बार में डिलीट कर सकते हैं। वो कैसे, हमें लिखना होगा डिलीट फ्रॉम, उसके बाद टेबल का नेम। तो यहाँ पे देखो मैसेज आ चुका है टू रो डिलीटेड। इसका मतलब हमारे टेबल में तो दो ही रिकॉर्ड था, एक ये वाला और एक ये वाला, तो ये दोनों डिलीट हो चुके हैं। अगर हम चेक करना चाहें तो आप देखो यहाँ पे अब कोई रिकॉर्ड यहाँ पे नहीं है। तो अगर आप डिलीट फ्रॉम टेबल नेम लिख देंगे तो टेबल का सारा रिकॉर्ड एक बार में डिलीट होगा। लेकिन मान लो मुझे इस एक रिकॉर्ड को डिलीट करना था, ऊपर वाले को रहने देना था, फिर मुझे क्या क्वेरी लिखना होगा, यहाँ पे देखो एक और टेबल हमारे पास है, यहाँ पे हम एग्जाम्पल दिखाते हैं आपको। अब हमें फिर क्वेरी लिखना होगा डिलीट फ्रॉम टेबल का नेम है हमारे E M P two, condition देना होगा वेयर क्लाउज की मदद से वेयर, उसके बाद हमें क्या यहाँ पे लिखना है ई I D, ठीक है, where E I D equal ten. तो यहाँ पे देखो अभी मैसेज आया है वन रो डिलीटेड, इसका मतलब सिर्फ जिसका ई I D ten है वही वाला पूरा रिकॉर्ड डिलीट हुआ है, ये दोनों रिकॉर्ड अभी भी हमारे टेबल में हैं। अगर आप देखना चाहें तो आप देख सकते हैं। देखो पहले तीन रिकॉर्ड था टेबल में, यहाँ पे देखिए पहले तीन रिकॉर्ड था, लेकिन हमने एक रिकॉर्ड डिलीट कर दिया जिसका ई I D ten था, तो देखो वो अब यहाँ पे नहीं है, अब सिर्फ दो रिकॉर्ड ही है। तो इस तरह से आप S Q L D M L command की मदद से oracle database में टेबल के साथ काम कर सकते हैं।